नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। दोस्तों, जैसे कि आपने टाइटल आज देख ही लिया होगा कि flora and fauna of Jammu and Kashmir. देखो, आप सोच रहे होंगे कि आज से पहले मैं इंग्लिश और रीजनिंग हो गई और मैथमेटिक्स हो गया तो इसके रिलेटेड वीडियोस डाल रहा था। तो आज एक ये वीडियो जो है वो उससे हट के जो है वो मैं जो हमारा general knowledge with special reference to GK जो हमारा यूटी जम्मू यूटी है, ठीक है, जम्मू कश्मीर यूटी है, तो उसके रिलेटेड मैं क्यों डाल रहा हूँ। देखो क्या होता है, मैं अगर अपनी जम्मू कश्मीर की बात करूं तो बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं तो वो हमारे बैकवर्ड एरियाज से आते हैं या फिर फार फ्लंग एरियाज जो हो गए तो वहाँ से आते हैं। और मैं उनकी बात कर रहा हूँ कि जिन्होंने आर्ट्स पढ़ा होता है, जिनका बैकग्राउंड जो होता है वो आर्ट्स होता है, तो उनको जो है वो Flora और Fauna के बारे में उतना पता नहीं होता है। क्योंकि जब हम गांव में पढ़ते हैं सरकारी स्कूलों में तो वहाँ पर क्या होता है कि उतना अच्छे से जो है वो हमें पढ़ाया नहीं जाता है जब हमें बचपन में पढ़ना होता है। और उसके बाद हम आर्ट्स की फील्ड में आ जाते हैं तो Flora एंड Fauna जो है वो हम, हमसे जो है वो दूर ही भाग जाता है, ठीक है। तो ये उसके बाद क्या होता है कि जब हम जॉब के लिए हम देखते हैं कि सिलेबस में Flora एंड Fauna है तो हम क्या करते हैं कि गूगल करते हैं उसको। जब हम गूगल करते हैं, मैंने भी किया, तो Flora एंड Fauna को गूगल किया तो उसमें कुछ और ही आया, ठीक है। तो मुझे लगा कि Flora एंड Fauna के ऊपर जो है वो एक वीडियो जो है वो बनानी चाहिए जिससे जो है वो सभी बच्चों को जो है वो इस, इसका जो है वो फ़ायदा मिल जाए, थोड़ा जो है वो पता चल जाए कि Flora एंड Fauna जो है वो क्या होता है। तो इसके लिए मैंने इसके ऊपर जो है वो वीडियो बनाई। तो आइए दोस्तों Flora एंड Fauna के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले हम Flora एंड Fauna की अगर हम बात करें तो Flora क्या होता है और Fauna क्या होता है। देखो Flora होता है कि एक पर्टिकुलर रीजन है ना, जैसे कि हमें बोला है कि flora and fauna of Jammu and Kashmir, तो जम्मू कश्मीर एक रीजन है, ठीक है, जम्मू एक रीजन है, कश्मीर एक रीजन है। लेकिन जहां पर जम्मू कश्मीर की बात की है तो जम्मू कश्मीर एक पर्टिकुलर एरिया है। तो यहां पर जो है वो Flora की जब हम बात करेंगे तो it means कि प्लांट्स की बात करेंगे कि प्लांट्स की लाइफ जम्मू कश्मीर में जो है वो कैसी है। जब हम Fauna की बात करेंगे तो it means कि जम्मू कश्मीर में जो है वो एनिमल लाइफ क्या है, या फिर कौन कौन से एनिमल्स यहाँ पर हैं, कौन कौन से एनिमल्स जो है वो लुप्त होते जा रहे हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। लेकिन वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर दो ताकि आने वाली वीडियोस डायरेक्टली आप तक पहुंच जाएं। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले क्या है, ओके, सबसे पहले क्या है, हम जैसे मैंने आपको बताया कि Flora मीन्स फॉरेस्ट, ठीक है। Flora मीन्स क्या होता है, फॉरेस्ट होता है, ठीक है। Flora का मतलब हो गया फॉरेस्ट, ठीक है। अब फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं और वो कहाँ पर, हमारे जम्मू कश्मीर में, ठीक है। तो जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो पांच मेजर टाइप्स के जो है वो फॉरेस्ट होते हैं हमारे जम्मू कश्मीर में, बड़े बड़ी टाइप्स के पांच होते हैं। अगर हम ऐसे बात करें कि और भी टाइप्स होती हैं तो बिल्कुल होती हैं। अब ये जो पांच मेजर टाइप्स होती हैं तो इनके नीचे नीचे भी छोटी छोटी टाइप्स होती हैं और उनके बारे में अगर हम बात करें तो टोटल 42 टाइप्स हैं, ठीक है। हमारे जो प्लांट्स जो फॉरेस्ट हैं तो इनकी 42 टाइप्स हैं, लेकिन हमें जो है वो पांच मेजर टाइप्स जो हैं वो इनके बारे में पता होना चाहिए। सबसे पहली टाइप को हम देखें, फर्स्ट टाइप जो है वो क्या है, सब ट्रॉपिकल ड्राई एवरग्रीन फॉरेस्ट, ठीक है। जैसे कि आप इस फोटो में जो है वो देख ही रहे होंगे कि ये वाले फॉरेस्ट ऐसे होते हैं कि जिनको हम, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, मैं जब भी इनको देखता हूँ तो एक ही टाइप के मुझे दिखते हैं, ठीक है। चाहे हम गर्मियों में देख रहे हैं, चाहे हम सर्दियों में देख रहे हैं, चाहे हम किसी भी सीजन में इनको देख रहे हैं, तो एक ही टाइप के जो है वो दिखते हैं। तो इनको हम बोलते हैं sub tropical dry evergreen forest, ठीक है, एवरग्रीन, ठीक है, सदाबहार, सदा जो है वो हरे रहते हैं, ठीक है। दूसरी टाइप जो है वो हमारी होती है हिमालयन मॉइस्ट टेम्परेट फॉरेस्ट, ठीक है, जो कि हमारे हिमालयाज हो गए, जहाँ पर बर्फ वगैरह पड़ती है तो वहाँ पर जो होते हैं, ठीक है, उनको हम बोलते हैं हिमालयन मॉइस्ट टेम्परेट फॉरेस्ट, ठीक है। तीसरी टाइप हमारी होती है हिमालयन ड्राई टेम्परेट फॉरेस्ट, ठीक है, हिमालयन ड्राई टेम्परेट फॉरेस्ट। देखो हमारा जम्मू कश्मीर जो है, ये हम, मैं जम्मू कश्मीर की बात कर रहा हूँ कि जम्मू कश्मीर में कौन कौन से टाइप्स के हैं, ठीक है। तो देखो जहाँ पर क्या होता है, जैसे, जैसे ये है, ये पता नहीं किसका है, लेकिन ये ऐसा ही पेड़ एक बड़ी का पेड़ होता है जिसको हम बड़ी बड़ बोलते हैं, ठीक है। तो उसको जब हम देखते हैं, उसका जो जैसे ये तना है तो ये हमेशा जो है वो हमें एक ही टाइप का दिखता है और ऊपर से भी हमें एक ही टाइप का दिखता है। तो इन इस टाइप के जो हमारे जहाँ पर फॉरेस्ट होते हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं, हिमालयन ड्राई टेम्परेट फॉरेस्ट, ठीक है। क्या बोलते हैं, हिमालयन ड्राई टेम्परेट फॉरेस्ट। और ये हमारी तीसरी टाइप आ गई। अगर हम चौथी टाइप की बात करें तो चौथी टाइप में हमारे आते हैं सब अल्पाइन फॉरेस्ट, ठीक है। सब अल्पाइन फॉरेस्ट कौन से होते हैं, जो कि बिल्कुल जैसे पानी होता है ना, जहाँ पर बड़ा पानी होता है और बिल्कुल पा, पानी के साथ में लगे रहते हैं, ठीक है, तो उनको हम बोलते हैं सब अल्पाइन फॉरेस्ट बोलते हैं। और लास्ट में हमारे आगे अल्पाइन फॉरेस्ट, तो अल्पाइन फॉरेस्ट वो होते हैं जो जैसे ये जहाँ पर पानी है तो पानी के साथ साथ अब इस पानी के कुछ दूर दूर होंगे, ठीक है, जैसे ये पार हमें दिख रहे हैं, ठीक है, तो ये वाले जो होंगे तो इनको हम अल्पाइन फॉरेस्ट जो है वो इनके नाम से जानेंगे। हालांकि जहाँ पर भी पानी होगा लेकिन पानी की मात्रा यहाँ पर उतनी नहीं होगी, जहाँ पर जो सॉइल होगी वो गीली होगी लेकिन उतनी नहीं होगी जितनी कि सब अल्पाइन फॉरेस्ट जहाँ पर हैं तो वहाँ पर जितनी होगी, ठीक है। तो ये हमारी पांच टाइप्स की मेजर टाइप्स हैं फॉरेस्ट की जो कि हमारे जम्मू कश्मीर में पाई जाती है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब देखो हम बात कर रहे हैं जम्मू कश्मीर के बारे में। देखो Flora एंड Fauna की जब हम बात कर रहे हैं तो क्यों कर रहे हैं हम Flora एंड Fauna की बात, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। और अगर हम एक पेपर देने जा रहे हैं तो उस पेपर में अगर हमें फॉरेस्ट वगैरह Flora एंड Fauna जो है वो उसके बारे में पूछा जाता है, मतलब फॉरेस्ट या फिर वाइल्ड लाइफ जो है वो उसके बारे में पूछा जाता है, तो क्यों पूछा जाता है, उसका हमारे साथ जो है वो क्या संबंध है, ठीक है। अगर फॉरेस्ट की बात कर रहे हैं, हमें पूछ रहे हैं तो क्यों, हमारे साथ क्या संबंध है, ये तो सोचने वाली बात है ना। तो इनके कुछ हमारे रिलेटेड कुछ मतलब इनके बहुत सारे फायदे हैं, तभी तो हमें पूछा जाता है। और ये चीज़ें जो है वो ये आज की डेट में अगर हम देखें तो लोग क्या कर रहे हैं, इनके बारे में नॉलेज नहीं है, मतलब उनको अवेयरनेस नहीं है, तो जिसकी वजह से जैसे फॉरेस्ट हो गए उनको काट रहे हैं, ठीक है, शिकारी जो है वो शिकार कर रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी जो स्पीशीज़ जो हैं तो वो ख़त्म हो रही हैं। तो उसको बचाने के लिए जो है वो ये हमें जो है वो सिखाया जाता है। तो आइए देखते हैं हम फॉरेस्ट जो है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों है, क्या उनकी इंपॉर्टेंस है हमारी लाइफ में। तो आइए देखते हैं कुछ पॉइंट्स को। जैसे फॉरेस्ट की अगर हम बात करें तो ये सबसे पहले क्या करते हैं, हमें इन्वायरमेंट स्टेबिलिटी हो गई या फिर इकोलॉजिकल बैलेंस जो है वो उसको मेंटेन करके रखते हैं, ठीक है।
इन्वायरमेंट स्टेबिलिटी और इकोलॉजिकल बैलेंस जो है तो उसको जो है वो मेंटेन करके रखते हैं फॉरेस्ट, ठीक है। दूसरा हो गया जैसे कि ये हमें फ्यूल वुड्स हो गए या फिर टिम्बर वगैरह, लकड़ी वगैरह जो होगी तो ये हमें प्रोवाइड करते हैं। अगर मैं बात करूं फ्यूल वुड मतलब लकड़ी जो है वो जलाने के लिए क्या होता है, आज भी अगर हम देखें कि जो लोग जो है वो दूर दराज के गांव में रहते हैं, जैसे मैं अपनी बात करता हूँ, हम जो है वो दूर दराज रहते हैं, मतलब बैकवर्ड एरिया से मैं बिलोंग करता हूँ, तो हमारे गाँव में क्या होता है कि वहाँ पर जो है वो शाम को या फिर सुबह जो जो है खाना बनाने के लिए हम जो है वो चूल्हे का इस्तेमाल करते हैं और चूल्हे में जो है वो लकड़ियाँ जलाई जाती हैं और उन लकड़ियों को हम जो है वो जंगल से जो है वो लाते हैं। तो अगर जंगल नहीं होंगे तो वो हम जो है वो लकड़ी कहाँ से लाएंगे? तो फ्यूल वुड मतलब इनको जो है वो जलाने के लिए भी हम जो है वो फॉरेस्ट जो है वो उनका इस्तेमाल करते हैं। मतलब हमारी लाइफ के रिलेटेड ये कितने इंपॉर्टेंट है यहाँ से हमें पता चलता है। उसके बाद देखो फर्नीचर हो गया, हमारे घरों में फर्नीचर हो गया या फिर और भी बहुत सारी चीज़ें, तो वो भी हमारी जो है वो फॉरेस्ट से ही रिलेटेड हैं, ठीक है। या फिर पेपर की अगर हम आज बात करें, ठीक है, पेपर जैसे स्टूडेंट्स हो गए तो पेपर के रिलेटेड तो उनका काम होगा ही, तो वो भी पेपर भी जो है वो पल्प ट्री जो होता है तो उससे जो है वो बनता है, तो ये भी फॉरेस्ट के रिलेटेड है। उसके बाद फॉरेस्ट जो है वो बहुत सारे हमें रिजाइन्स हो गए, चारकोल हो गया, या फिर लकड़ियाँ वगैरह, मेडिसिन, मेडिकल हर्ब्स जो होती हैं, जड़ी बूटियाँ जो होती हैं, तो वो भी हमें जो है वो फॉरेस्ट जो है वो हमें प्रोवाइड करते हैं। अब उसके बाद हम बात करें कि मतलब हमारी लाइवलीहुड पूरी जो है ना तो वो फॉरेस्ट के ऊपर जो है वो डिपेंडेंट है, ठीक है। उसके बाद देखो हम घर में अपने घर बनाते हैं, ठीक है, घर बनाते हैं या फिर फर्नीचर तो बनाते ही बनाते हैं जिसके बारे में हमने बात किया, लेकिन घर बनाते हैं तो घर के लिए भी हमारा कितना जो है वो उसका यूज़ होता है, किसका, फॉरेस्ट का। अगर हम बात करें सिटीज़ की तो सिटीज़ में जो है वो देखो दरवाजे वगैरह जो है वो विंडोज़ वगैरह हो गई या फिर डोर हो गए तो उनको बनाने के लिए। अगर हम बात करें गाँव की तो गाँव में क्या होता है, जम्मू कश्मीर की अगर हम बात कर रहे हैं तो बहुत सारा एरिया जो है वो गाँव में है, ठीक है। और गाँव में क्या होता है कि जो छत भी जो होती है वो लकड़ी से बनाई जाती है, ठीक है। तो लकड़ी जो है वो अगर फॉरेस्ट नहीं होंगे तो लकड़ी जो है वो कहाँ से मिलेगी, तो हमारे घर जो है वो उनको बनाने के लिए भी लकड़ी का जो है वो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है, ठीक है। उसके बाद देखो रेनफॉल, बेटर रेनफॉल अगर सपोज करो कहीं पे अच्छे फॉरेस्ट हैं, बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट हैं, तो वहाँ पर रेनफॉल वगैरह जो होगी तो वो अच्छी रहेगी। क्योंकि हम देखते हैं ना कि देखो जहाँ पर फॉरेस्ट होते हैं तो वहाँ पर जो है वो ज़्यादा धुंध वगैरह जो है वो पड़ी रहती है। तो क्यों पड़ी रहती है वो, यही तो एक मतलब चीज़ है कि जहाँ पर फॉरेस्ट होंगे तो वहाँ पर जो है वो ज़्यादा बारिश वगैरह अच्छी होगी और क्लाइमेटिक कंडीशन जो होगी वहाँ पर तो वो भी अच्छी होगी, ठीक है। अब ये जो फॉरेस्ट होंगे तो फॉरेस्ट का एक और इंपॉर्टेंट रोल ये होता है कि ये सॉइल जो होती है उसको फर्टाइल बनाते हैं, ठीक है। देखो अभी मैं एक रिसेंट एग्जांपल देता हूँ। अभी क्या हुआ था, अभी भी चल रहा है, कोरोना काल चल रहा है, ठीक है, कोविड नाइन्टीन जो है वो अभी चल रहा है, ठीक है। तो बाहर की स्टेट्स के मुकाबले अगर हम अपनी जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो जहाँ पर कोरोना का प्रकोप जो था वो कम था, हालांकि जहाँ पर भी बहुत सारे लोगों की जानें गई, लेकिन जब हम कंपैरिजन करते हैं बाहर की स्टेट्स के साथ तो हमारे जम्मू कश्मीर में जो है वो इसका थोड़ा कम प्रकोप था। वो किसके लिए था, ऐसा हमने सुना भी और ऐसा बहुत सारे लोगों जो बड़े बड़े रिसर्चर हैं तो उन्होंने हमें बताया भी कि ये इसलिए हुआ क्योंकि जहाँ पर जो इन्वायरमेंट जो है ना तो वो बहुत अच्छा है, उसकी वजह से जो है वो जहाँ पर इसका प्रकोप जो था वो कम था, ठीक है। तो देखो कितनी आज की डेट में एक कितनी बड़ी महामारी आई थी अभी, तो जिससे जो है वो बचाने के लिए फॉरेस्ट जो थे तो उनका कितना बड़ा जो है वो हमारे लिए रोल था, ठीक है। कितनी ज़्यादा जो इन्होंने ज़िंदगियाँ जो है, कितनी ज़्यादा लाइफ्स जो हैं तो फॉरेस्ट ने हम बचाया है, ठीक है। तो फॉरेस्ट जो है वो बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। देखो अब क्या होता है कि अगर कहीं पे फॉरेस्ट हैं, सपोज करो हम अपने जम्मू कश्मीर की बात करते हैं, अगर फॉरेस्ट हैं तो फॉरेस्ट से हमें जो है वो लकड़ी वगैरह ये सब चीज़ें तो मिलती ही मिलती हैं, लेकिन बहुत सारे फ्रूट्स होते हैं वो भी हमें मिलते हैं। अब अगर मैं किसी पर्टिकुलर रीजन की बात करूं या फिर जैसे अपने जम्मू कश्मीर की बात करूं तो यहाँ के बहुत सारे ऐसे ट्रीज़ हैं जो कि बड़े मशहूर हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट ट्रीज़ हैं एक हमारे जो एक पर्टिकुलर रीजन के, ठीक है। तो वो कौन कौन से हैं, सबसे पहले हम बात करें चेरी का ट्री, ठीक है, चेरी का ट्री, ठीक है, जैसे कश्मीर में जो है वो चेरी कश्मीर में जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो होती है, ठीक है। और चेरी क्या करती है, बड़ी टेस्टी होती है और रिफ्रेश करती है माइंड को भी और बॉडी को भी जो है वो रिफ्रेश करती है, ठीक है। तो चेरी जो है वो हमारे जम्मू कश्मीर में पाई जाती है, एक चीज़। दूसरी हो गई वालनट, वालनट भी हमारे जम्मू कश्मीर में जो है वो बहुत होते हैं, ठीक है। अगर हम इसके बोटेनिकल नेम की अगर हम बात करें, वालनट जो होता है, अखरोट जो होता है, उसके बोटेनिकल नेम जो होता है उसका नाम होता है युगलांस रिजिया जो होता है वो उसका नाम होता है, ठीक है। उसके बाद विलो ट्री, हम देखें बात करें कश्मीर की तो कश्मीर में जो है वो विलो ट्री होते हैं, विलो ट्री होते हैं जिससे क्या होता है बैट जो होते हैं वो बनाए जाते हैं, या फिर हॉकी स्टिक्स जो होती हैं तो उनको भी जो है वो विलो ट्री जो होते हैं तो उनके साथ ही जो है वो बनाया जाता है। और विलो ट्री का एक और फ़ायदा होता है कि लोग क्या करते हैं, इसकी दातन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, अपने दांत को जो है वो साफ करने के लिए। और ना कि सिर्फ विलो ट्री का बल्कि ये जो वालनट का ट्री होता है तो इसका इस्तेमाल भी करते हैं। हालांकि इसका जब इस्तेमाल किया जाता है, इससे जब दांत साफ किए जाते हैं तो ये जो हमारे लिप्स होते हैं तो इनका इनका जो कलर जो होता है वो चेंज हो जाता है, वो बिल्कुल जो है वो येलो हो जाते हैं, ठीक है। तो इनका भी बहुत सारे लोग जो है वो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। आज की डेट में भी अगर हम देखें तो बाज़ार में क्या होता है कि लोग जो है वो इसको सुखा के जो है वो बाज़ार में बेचते हैं, ठीक है। और क्यों, एज ए दातुन के के लिए जो है वो इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो विलो ट्री जो है वो ये भी इंपॉर्टेंट है हमारे जम्मू कश्मीर के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। फिर आता है हमारा पाइन ट्री, ठीक है, चीड़ कचीड़ जिसको हम बोलते हैं, चीड़ कचीड़ हो गई या फिर देवदार वगैरह हो गए, तो ये भी हमारे जम्मू कश्मीर में जो है वो इनकी बहुत ज़्यादा जो है वो मात्रा है, ठीक है। ये पीर पंजाल में मिलती है, ठीक है, पीर पंजाल रेंज जो है ना तो यहाँ पर मिलती है। कंस्ट्रक्टिंग हाउस, घर को बनाने के लिए जो है वो ऊपर जो होती है ना, जैसे सपोज करो ऊपर कहीं किसी को टीन डालनी है, ठीक है, या फिर जो है वो मिट्टी डालनी है, तो उसके नीचे जो है वो इसका इस्तेमाल किया जाता है। बड़ी बड़ी लकड़ियाँ होती हैं तो उनका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। तो ये भी हमारे जम्मू कश्मीर का एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट जो है वो ट्री है।
नंबर फोर हो गया, ठीक है। नंबर फाइव की अगर हम बात करें तो चिनार ट्री, यार कश्मीर का जो ट्री जो है वो चिनार जो है वो king of trees in Kashmir जो है वो उसके नाम से इसको जाना जाता है, ठीक है। कश्मीर में जितने भी ट्रीज हैं तो उनका किंग राजा है को क्या है, चिनार ट्री जो है वो उसको उसके नाम से जाना जाता है। उसके बाद एप्पल की बात करें तो एप्पल जो है वो कश्मीर के एप्पल जो है वो आज हमें पता ही है कि कश्मीर में जो है वो कश्मीर के एप्पल जो है वो कितने कितनी ज़्यादा मात्रा में जो है वो बाहर जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट ट्री है हमारे जम्मू कश्मीर का एप्पल, ठीक है। उसके बाद एलमोंड ट्री, ठीक है, तो एलमोंड भी जो है वो जम्मू कश्मीर में अच्छी मात्रा में, जम्मू में कम होते हैं, जम्मू में नहीं होते हैं, लेकिन कश्मीर में जो है वो ये एलमोंड जो है वो पाए जाते हैं, ठीक है। अब इनको छोड़ के जो है ये तो दे बड़े बड़े ट्रीज। अगर हम एक और बात करें, एक होता है हमारा सैफरॉन, ठीक है, सैफरॉन हो गया, ठीक है, जो जड़ी बूटियों में आता है। तो सैफरॉन जो है वो जम्मू कश्मीर का वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। अभी पीछे 2020 में उसको एक जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन जो थी वो वो मिली थी कश्मीर को सैफरॉन के लिए। और भी बहुत सारी जगहों को जो थी वो आइडेंटिफिकेशन मिली थी, जैसे कि एक दार्जिलिंग थी तो दार्जिलिंग को चाय के लिए मिली थी, ठीक है, जियोग्राफिकल आइडेंटिफिकेशन मिली थी उसको चाय के लिए। तो हालांकि हम बात कर रहे हैं जहां पर जम्मू कश्मीर की, तो सैफरन जो है वो जम्मू कश्मीर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये थे इंपॉर्टेंट ट्रीज। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। अब देखो, अगर हम जम्मू कश्मीर के फॉरेस्ट के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें ये भी पता होना चाहिए कि जम्मू कश्मीर में कितने फॉरेस्ट हैं या फिर जम्मू कश्मीर का जो है वो कौन सा नंबर है, ठीक है। क्योंकि इंडिया की अगर हम बात करें, इंडिया एक देश है तो उसका एक जम्मू कश्मीर जो है वो एक स्टेट थी पहले, लेकिन अब जो है वो यूटी बन गई है। लेकिन हमें पता होना चाहिए कि जैसे जितनी 29 यूटीज़ हैं तो उनके ए, मतलब उनके साथ अगर हम जम्मू कश्मीर का कंपैरिजन करें तो कौन सा इसका नंबर आता है। तो आइए दोस्तों धीरे धीरे इसके बारे में पढ़ते हैं। देखो, अभी रिसेंटली एक रिपोर्ट आई थी, लेटेस्ट रिपोर्ट आई थी, जो किसने दी थी, आईएसएफआर ने दी थी। ISFR stands for India states India states of forest report जो है, तो उसने एक रिपोर्ट दी थी कि जम्मू कश्मीर जो है तो उसमें लास्ट दो सालों से, ठीक है, लास्ट टू ईयर से, ठीक है, लास्ट दो सालों से जो है तो कितने 371 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो इतना एरिया जो है वो ती, तीन सौ इकहत्तर स्क्वायर किलोमीटर एरिया जो है वो बड़ा है किसके लिए, फॉरेस्ट के लिए। देखो अभी हम रिसेंटली देखते हैं ना बहुत सारी जगहों पे कि वहां पर जो है वो एफॉरेस्ट मतलब लोग जो है वो क्या कर रहे हैं, फॉरेस्ट जो है वो लगा रहे हैं, बहुत बहुत सारे पेड़ वगैरह लगा रहे हैं, ठीक है। तो इसको चलते ही हमें हम देख सकते हैं कि जहां पर जो है वो लास्ट दो सालों में जो है वो कितना तीन सौ इकहत्तर तीन सौ इकहत्तर स्क्वायर किलोमीटर का जो एरिया है तो वो और बढ़ गया है। जितना पहले था तो उसमें 371 स्क्वायर किलोमीटर एरिया जो है वो और एड ऑन हो गया है जो फॉरेस्ट हैं तो उसके बीच में, ठीक है। उसके बाद अगर हम जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो टॉप फाइव स्टेट्स या फिर यूटीज है ना, देखो ये ये कब ये जो हमारा I S F R जो है तो उसने हमें ये डेटा दिया था, कब दिया था? जब हमारी जम्मू कश्मीर एक स्टेट हुआ करती थी जिसमें लद्दाख भी था, ठीक है, जिसमें लद्दाख भी था। अब, अब इसमें से लद्दाख को भी हमने जो है वो माइनस करना है, क्योंकि अब हमें जो है वो जम्मू कश्मीर के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो पूछा जाएगा। तो नेक्स्ट हम बात करेंगे उसके बारे में भी, ठीक है। अब जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो टॉप पाँच स्टेट्स या फिर यूटीज है ना जो इंडिया की, तो उनमें जो है वो जम्मू कश्मीर ने जो है वो शुमार किया, जो लास्ट दो सालों में जो इंक्रीज हुए जो फॉरेस्ट जो है वो ये इंक्रीज हुए, ठीक है। तो कितने हुए? अब maximum increase in forest cover during last two years, बिल्कुल लास्ट दो सालों में जो इंक्रीज हुआ ना, तो टॉप फाइव जो कंट्रीज हैं जिन जिनमें ज़्यादा इंक्रीज हुए फॉरेस्ट, तो उसमें जम्मू कश्मीर यूटी जो है वो इसका नाम आता है। अब ये टॉप फाइव कौन कौन सी थी? ये हो गई जैसे कर्नाटका हो गई, आंध्र प्रदेश हो गया, केरला हो गया और जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू कश्मीर में कौन हो गया? जैसे जे एंड के एक हो गया और लद्दाख भी हो गया, ठीक है, लद्दाख यूटी भी हो गया। देखो जैसे मैंने पहले आपको बताया था कि जो जम्मू कश्मीर का एरिया जो है तो कितना 371 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो इंक्रीज हुआ है लास्ट दो सालों में। तो जिसमें से जो जम्मू कश्मीर यूटी है तो उसका 348 348 स्क्वायर किलोमीटर एरिया जो है वो जम्मू कश्मीर यूटी का और 23 स्क्वायर किलोमीटर एरिया जो है वो लद्दाख यूटी जो है वो उसका जो है वो इंक्रीज हुआ है। तो ये हमें याद रखना है। लद्दाख के बारे में मे भी हमें नहीं पूछे, लेकिन जम्मू कश्मीर का एरिया जो है वो कितना इंक्रीज हुआ है, 348 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो लास्ट दो सालों में इंक्रीज हुआ है। और ये रिपोर्ट किसकी है? ये हमारी रिपोर्ट नहीं है, ये रिपोर्ट है I S F R, ठीक है। I S F R stands for India state of forest report जो है वो उसकी रिपोर्ट के मुताबिक जो है वो इंडिया ने लास्ट दो सालों में 348 स्क्वायर किलोमीटर जो है वो एरिया को बढ़ाया है, जो कि फॉरेस्ट के अंडर आते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें जम्मू कश्मीर की, तो जम्मू कश्मीर का जो टोटल एरिया है तो वो पता कितना है, उनतीस हजार छियासठ स्क्वायर किलोमीटर जो एरिया है जम्मू कश्मीर का, तो ये फॉरेस्ट के अंडर आता है, ठीक है। मीन्स कि जितना टोटल एरिया है ना जम्मू कश्मीर का, अगर टोटल एरिया सपोज करो ये टोटल एरिया है, ठीक है, ये हमारा हंड्रेड परसेंट है, तो इसमें से आधे से ज़्यादा 55 परसेंट एरिया, 55 परसेंट एरिया जो है तो उसके ऊपर जो है वो फॉरेस्ट हैं, ठीक है। तो ये हमारे लिए ये एक बड़ी अच्छी बात है कि ज़्यादा जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो फॉरेस्ट जो है वो यहाँ पर हैं, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें जम्मू एंड कश्मीर की, हाँ, highest growing stock of wood per unit area के हिसाब से भी जो है वो जम्मू कश्मीर जो है वो जम्मू कश्मीर में लास्ट दो सालों में जो है वो ये हाईएस्ट रहा, ठीक है, जो कि कितना रहा, 144.16 क्यूबिक मीटर पर हेक्टेयर रहा, ठीक है।
उसके बाद अगर हम जम्मू एंड कश्मीर यूटी की बात करें तो जम्मू कश्मीर में पाँच जो नोटिफाइड किए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा तो पाँच नेशनल पार्क्स हैं, पाँच नेशनल पार्क्स हैं और चौदह वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, चौदह वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं और thirty five conservation and wetland reserve हैं, ठीक है। तो थर्टी फाइव कितने हैं? Thirty five conservation and wetland reserve है। ये पहले की बात है, ये पहले उन्होंने बताया था। हमें अभी क्या करना है, अभी हमें अब जैसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो वो यूटी के यूटी लेवल से पूछा जाएगा, तो हमें पूछे ऐसे भी पूछ सकता है कि जम्मू कश्मीर में कितना नेशनल पार्क है, तो पहले पाँच थे, अब कितना है, ये हमें आगे पढ़ना है। अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज पहले चौदह थी, अब कितनी रही जम्मू कश्मीर में, क्योंकि कुछ तो लद्दाख, जो लेह लद्दाख का एरिया है तो उसमें चले जाएंगी ना, तो उसके बारे में हमें आगे पढ़ना है। अब जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि छोटे छोटे forty forty two forest types जो हैं वो यहाँ पर पाई जाती हैं। जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हाईएस्ट डाइवर्सिटी ऑफ हर्ब्स है, ठीक है। जितनी भी कंट्री में जितनी भी मतलब जो जड़ी बूटियाँ होती हैं ना, तो सबसे ज़्यादा जड़ी बूटियाँ जम्मू कश्मीर में पाई जाती हैं इंडिया में। इंडिया में जितनी भी जड़ी बूटियाँ होती हैं तो उसमें पहला नंबर जम्मू कश्मीर यूटी का आता है कि जम्मू कश्मीर यूटी में बड़ी सारी जो मेडिकल हर्ब्स वगैरह होती हैं मेडिसिन बनाने के लिए, तो वो जम्मू कश्मीर में पाई जाती हैं। तो इसलिए जम्मू कश्मीर जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है इंडिया के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है। उसके बाद दोस्तों वो था हमारा Flora के बा-, Flora के बारे में, ठीक है। अब हम Flora मीन्स फॉरेस्ट, तो फॉरेस्ट के बारे में हमने बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है वो उसके बारे में देखा। अब हम बात करेंगे Fauna के बारे में। Fauna क्या होता है? सबसे पहले Fauna मीन्स वाइल्ड लाइफ, ठीक है। तो वाइल्ड लाइफ हो गया जंगली लाइफ, ठीक है। तो जंगल में क्या क्या होता है? जंगल में जो है वो बहुत सारे बर्ड्स होते हैं, जैसे चीता हो गया, या फिर फॉक्सेस हो गई, या फिर और भी बहुत सारे एनिमल्स जो है वो जंगल में जो है वो हमें मिलते हैं। तो आज सबसे पहले हम बात करेंगे कि वाइल्ड लाइफ जो है वो क्या होती है। वाइल्ड लाइफ हो गई नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ जो है, सॉरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो होती है उनमें क्या डिफरेंस होता है, तो इसमें इन सब चीज़ों के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। देखो सबसे पहले क्या होता है, Fauna का मतलब हो गया वाइल्ड लाइफ। अब वाइल्ड लाइफ क्या होती है कि, के, जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत सारे जंगली जानवर जो होते हैं तो उनको हम वाइल्ड लाइफ के अंदर जो है वो रखते हैं। अब क्या होता है कि जैसे जंगल में बहुत सारे जानवर जो है वो रहते हैं, तो लेकिन वहाँ पर बारिश भी होती है, गर्मी भी होती है, सर्दी भी होती है, तो वो जो है वो वहाँ पर सर्वाइव जो है वो नहीं कर सकते हैं, ठीक है। या फिर जंगलों में क्या होता है, कई बार शिकारी वगैरह जाते हैं तो वो उनको मारते हैं, ठीक है, अपनी सर्वाइव के लिए जो है वो उसको उनको मारते हैं और उनको मार के जो है वो खुद मीट वगैरह जो है वो खा बना के जो है वो उनका खाते हैं। इससे क्या है कि बहुत सारी जो स्पीशीज़ होती हैं तो वो जो है वो लुप्त होती जा रही हैं, या तो ख़त्म होती जा रही हैं। बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, एक ही रीज़न नहीं हुआ है, बहुत सारे जो है वो रीज़न इसके हो सकते हैं। तो गवर्नमेंट क्या करती है कि उन स्पीशीज़ को बचाने के लिए जो है वो क्या बनाती है, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज और नेशनल पार्क्स जो हैं वो इनको बनाती है। अब नेशनल पार्क क्या होता है और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज क्या होती हैं, देखो इनके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले क्या हो गया, नेशनल पार्क, ठीक है। नेशनल पार्क क्या हो गया कि an area set aside by a national government, ठीक है। नेशनल गवर्नमेंट के द्वारा जो है वो उस उस एरिया को नोटिफाइड किया गया फॉर the preservation, बचाने के लिए किसको, नेचुरल एनवायरनमेंट जो है उसको बचाने के लिए, ठीक है। National park may be set aside for purpose all public recreation and enjoyment और विकास ऑफ इट्स हिस्टोरिकल और scientific interest. Most of the landscapes and their accompanying plants and animals, plants and animals in the national park are kept in the natural state, in their natural state, ठीक है। तो यार नेशनल पार्क क्या हो गया, एक नेशनल गवर्नमेंट हो गई तो उसके द्वारा एक नोटिफाइड एरिया किया गया कि हाँ भाई ये जो एरिया है तो इसको हम प्रिजर्व करके रखेंगे, ठीक है, बचा के रखेंगे। और इस एरिया में, उस एरिया में क्या है कि बहुत सारे जो वाइल्ड लाइफ जो है तो उसको डाल दिया जाता है कि वहाँ पर कोई जो है वो जा नहीं सकता है और उनको जो है वो वहाँ पर उनके लिए जैसे एक घर के तौर पर जो जो है वो उसको बना दिया जाता है, ठीक है। तो वो हो गया हमारा नेशनल पार्क। एक होती है हमारी wild life sanctuary. Wild life sanctuary क्या होती है, ये भी एरिया होता है जहां पर एनिमल्स और बर्ड्स जो होते हैं वो प्रोटेक्टेड किए जाते हैं, ठीक है। और ये भी वैसा ही एरिया होता है। मैं आपको सिंपल वे में अगर बताऊं तो नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो एक ऐसा एरिया जहां पर बर्ड्स हो गए या फिर एनिमल्स हो गए तो इनको जो है वो वहां पर रखा जाता है। क्यों रखा जाता है? क्योंकि इनकी वहां पर देखभाल की जाती है और इनकी जो जातियां प्रजातियां जो हैं तो ये विलुप्त होती जा रही हैं, तो उनको बचाने के लिए वहां पर रखा जाता है। अब नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ही जो है वो ये दो नाम हैं, तो ये इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है, तो इनके बीच में डिफरेंस जो है वो हमें पता होना चाहिए। डिफरेंस इनके बीच में क्या होता है, नेशनल पार्क क्या होता है, सबसे पहले जब हम नेशनल पार्क की बात करते हैं कि ये एक ऐसा एरिया होता है कि जहां पर एक रिस्ट्रिक्टेड रीजन होता है। सपोज करो ये एक एरिया है, ठीक है, यहाँ ये एक नेशनल पार्क है, ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगी कि यहाँ पर पूरी जो है वो बाउंड्री बनाई जाएगी कि बाहर से कोई जो है वो इसके अंदर जो है वो नहीं आ सकता है, ठीक है। अगर किसी को यहाँ से बाहर से किसी को जाना है अंदर, ठीक है, जाएगा क्यों कोई, स्टडी करने के लिए जा सकता है कोई कि जो जहाँ पर प्रजातियां हैं तो क्या क्या हैं, ठीक है, तो क्यों ये लुप्त हो रही हैं, तो मतलब रिसर्चर जो है वो जा सकते हैं, लेकिन कैसे जाएंगे, कोई अथॉरिटी होगी उसके ऊपर, उस अथॉरिटी से परमिशन लेके जो है वो उसके बाद ही वो जा सकते हैं, ऐसे नहीं जा सकते हैं। तो इसको बोलते हैं नेशनल पार्क, ठीक है। अब नेशनल पार्क जो होते हैं इनके अंदर ह्यूमन एक्टिविटी कोई भी अलो नहीं है, ठीक है। सपोज करो इन यहाँ से जो है वो किसी आदमी को जाना है यहाँ पर रिसर्च करने के लिए, तो उसके साथ जो है वो एक सिक्योरिटी गार्ड जो होगा तो वो प्रॉपर गन जो है वो उसको लेके जाएगा, क्योंकि अंदर जो है वो वहाँ पर बहुत सारे ऐसे जानवर हैं कि जो आदमी के ऊपर जो है वो प्रहार कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड एक गन लेके जाता है और वो जो है वो वहाँ से जो है वो जो भी उनको रिसर्च वगैरह करनी होती है उसको करके वापस आ जाते हैं। लेकिन उसके लिए क्या सबसे पहले जो अथॉरिटी होती है तो उसकी परमिशन लेनी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये होता है क्या नेशनल पार्क। जब हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करते हैं तो यहाँ पर जो है तो मतलब उतनी जहाँ पर स्ट्रिक्टनेस नहीं होती है जितनी कि जहाँ पर होती है, और इसका एरिया जो है वो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का नेशनल पार्क से बहुत बड़ा होता है, ठीक है, बहुत बड़ा एरिया होता है। और इसका जो ये जो होती है ना बाउंड्री, जहाँ पर कोई बाउंड्री शाउंड्री जो है वो नहीं होती है, ठीक है, बाउंड्री शाउंड्री कोई नहीं होती है। ऐसे ही एरिया को नोटिफाई किया जाता है कि ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और वहाँ पर बहुत सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ होती हैं, हालांकि वो वाली ही होती हैं जो मतलब होनी चाहिए, जो मतलब अगर कोई ऐसी एक्टिविटी हो रही है जिसकी वजह से लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो वहाँ पर जो भी प्रजातियाँ रखी हैं तो उनको अगर मार रहे हैं तो उनको जो है वो सज़ा का प्रावधान भी रखा गया है। तो वहाँ पर जो है वो हालांकि लेकिन उतनी जो है वो स्ट्रिक्टनेस नहीं होती है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जितनी कि नेशनल पार्क जो होता है उसके अंदर होती है, ठीक है। तो I hope कि आपको वाइल्ड लाइफ जो है उसके नेशनल पार्क हो गए और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो हो गए तो उनके बारे में पता चल गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, वहां से आपको ज़्यादा क्लैरिफिकेशन हो जाएगी। अब देखो जैसे अब देखो जैसे कि हमने बात की कि नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में, अब वो क्यों बनाई जाती है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि एंडेंजर्ड स्पीशीज होती हैं कुछ, मतलब कुछ मतलब विलुप्त होती जा रही हैं कुछ ऐसी स्पीशीज, ठीक है, जब फिर तो उनको बचाने के लिए जो है वो बनाए जाते हैं नेशनल पार्क और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। जैसे जम्मू कश्मीर की बात करें तो जहाँ पर एंडेंजर्ड स्पीशीज कौन सी है, जैसे कि स्नो लेपर्ड हो गया, कॉमन लेपर्ड हो गया, या फिर आइवैक्स हो गया, हिमालयन ताहर हो गया, ब्राउन वियर हो गया, हंगुल हो गया, चीरू हो गया, मारहोर हो गया, ब्लैक नेक्ड क्रेन हो गया, सैरो हो गया, मस्क डियर हो गया, या फिर तिब्बतन गेजल हो गया, या फिर गोल्डन ईगल हो गया। गोल्डन ईगल कहाँ पर पाई जाती है? ये ले में होती है, ये ले, ठीक है। ले में कौन सा है, ए, उसका नाम मुझे भूल रहा है अभी, आगे बताऊंगा मैं, ठीक है। और important wild life important wild life species Jammu Kashmir में कौन कौन सी हैं? जम्मू कश्मीर में इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ कौन कौन सी स्पीशीज हैं, जैसे कि मस्क डियर है, स्पॉटेड डियर है, बार्किंग डियर है, मारखोर है, आइवैक्स है, ताहर है, उसके बाद गोरल है, ब्लैक बेयर है और कॉमन लेपर्ड है। ये है इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ स्पीशीज जो जम्मू कश्मीर में है। और ये है जो कि एंडेंजर्ड है, मतलब कि खतरे में है यार, कि ये मतलब विलुप्त होती जा रही हैं धीरे धीरे। इनकी मात्रा पहले ज़्यादा थी और अब जो है वो धीरे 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 इनकी कम होती जा रही है। तो गवर्नमेंट ने इनके ऊपर एक जैसे स्टेप उठाया कि हाँ भाई इनको बचाओ। तो बचाया कैसे जाएगा कि इनके लिए जहाँ तो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बनाओ और साथ में या नेशनल पार्क बनाओ। नेशनल पार्क बनाओ, वहाँ पर अगर डाल दिया तो फिर तो पक्का बचेगी ही बचेगी। क्यों बचेगी? क्योंकि वहाँ पर जो है वो रिस्ट्रिक्टेड एरिया होगा, उनकी देखभाल होगी, हर एक काम जो है वो वहाँ पर होगा। लेकिन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में अगर हम डालोगे तो मतलब किसी चीज, कोई चीज, किसी चीज़ के ऊपर अगर कम सपोज करो कि कम दिक्कत है तो उसको हम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में डाल देंगे। अगर वो बड़ी ही कम बची है तो उसको हम नेशनल पार्क में डाल देंगे, ठीक है। तो ये होता है इनके बीच में डिफरेंस, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है हमारा कि जो नेशनल पार्क जम्मू कश्मीर में कितने नेशनल पार्क हैं, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक चीज़, दूसरी चीज़ हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट हो जाती है कि जम्मू कश्मीर का सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है, ठीक है। ये पहले की बात है, ये पहले के नेशनल पार्क हैं उनके बारे में बताया है, पहले इन द सेंस कि यूटी, ठीक है, जम-, जम्मू कश्मीर यूटी जो है वो उसके बनने से पहले, अब तो दो यूटी है ना, जम्मू जे एंड के और लद्दाख, ठीक है। तो लद्दाख में कौन सा, इनको हम यहाँ से ही जो है वो डिफ्रेंशिएट कर देंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें हेमिस नेशनल पार्क की, तो हेमिस नेशनल पार्क जो है ये कहाँ पर है, लद्दाख में है, ठीक है। तो ये लद्दाख में है, ये कहाँ पर है, लद्दाख में। जैसे ये मैंने दिया है कि Hemis, Hemis high altitude national park, ये, ये वाला, ये वाला है, यहाँ पर है, और ये इंडिया का लार्जेस्ट है, ठीक है। इंडिया का लार्जेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है, हेमिस नेशनल पार्क, जो कि लद्दाख में है। ये क्वेश्चन हमें, अ, जहाँ से पूछ सकता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें जम्मू की, बाकी वाले जम्मू कश्मीर के हैं, तो जम्मू कश्मीर में जैसे सिटी फॉरेस्ट, जिसको हम सलीम अली नेशनल पार्क बोलते हैं, सलीम अली नेशनल पार्क जो है तो ये कहाँ पर है, ये श्रीनगर में है, ठीक है, श्रीनगर में है। सलीम अली नेशनल पार्क जो है ये हमारा श्रीनगर में है। उसके बाद डाचीगाम नेशनल पार्क, तो डाचीगाम नेशनल पार्क की जब हम बात करते हैं तो ये जम्मू कश्मीर का सबसे बड़ा है, ठीक है। जम्मू कश्मीर नहीं नहीं हाँ, डाचीगाम जो है ना, तो ये है कहाँ पर है, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए। ये भी श्रीनगर, ठीक है, श्रीनगर के कहाँ पर, पुलवामा, जहाँ पर अटैक हुआ था तो वहाँ पर है, ठीक है, जहाँ पर फोर्टी फाइव आर्मी के जो जवान थे तो वो मर गए थे, ठीक है। तो ये डाचीगाम नेशनल जो है वो नेशनल पार्क जो है ये वहाँ पर है, श्रीनगर में है, ठीक है। उसके बाद किश्तवाड़ नेशनल पार्क, ठीक है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क जो है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क जो है वो बिगेस्ट पार्क, ठीक है। जम्मू कश्मीर का अगर हमें इस समय क्वेश्चन पूछा जाएगा कि जम्मू कश्मीर में बिगेस्ट नेशनल पार्क कौन सा है, तो वो हमारा कौन सा है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क, ठीक है। तो देखो इसका एरिया जो है ये बिगेस्ट है, बिगेस्ट है क्योंकि इसका एरिया जो है वो 425 स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक है। तो इसका इतना एरिया है। बिगेस्ट की अगर हमें बात कोई पूछेगा तो कौन सा है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क। और ऐसे अगर हमें कोई पूछे कि जम्मू कश्मीर में कितने नेशनल पार्क हैं, तो एक हो गया, दो हो गया और तीन हो गया और एक और है, एक और है, ठीक है, एक और है। ये हेमिस वाला नहीं, ये जम्मू कश्मीर में नहीं, ये अब लेह में आता है, ठीक है, लेह जो यूटी है तो उसमें आता है। तो चौथा आता है इसमें जो हमारा काजीनंग नेशनल पार्क, ठीक है, क्या स्पेलिंग है उसके, K A Z I N A G, Kazinag national park, ठीक है, काजीनाग नेशनल पार्क, ठीक है। तो ये हमारा चौथा आता है, ठीक है। फोर्थ कौन, कौन सा है हमारा? नेशनल काजीनाग नेशनल पार्क जो है ये हमारा फोर्थ है। और ये कहाँ पर है? बारामूला में है, ठीक है, बारामूला डिस्ट्रिक्ट में है, B A R A M U L A, Baramulla में है ये, ठीक है। यहाँ से हमें याद रखने वाला क्या है कि सबसे जम्मू कश्मीर में सबसे बड़ा नेशनल पार्क कौन सा है? किश्तवाड़ नेशनल पार्क, बिल्कुल ठीक है। और ऐसे पूछा जाएगा उसके बाद कि सबसे छोटा नेशनल पार्क कौन सा है, तो वो सलीम अली नेशनल पार्क है, ठीक है। सबसे छोटा कौन सा है? सलीम अली नेशनल पार्क सबसे छोटा है। सबसे छोटे के बारे में वैसे पूछते नहीं है, ठीक है। और हेमिस नेशनल पार्क इंडिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट नेशनल पार्क है, लार्जेस्ट इन इंडिया में कौन सा है? हेमिस। और हाई एल्टीट्यूड पे है ये, ठीक है, हाई एल्टीट्यूड नेशनल पार्क है ये, ठीक है। और उसके बाद अगर हम बात करें किश्तवाड़ नेशनल पार्क की, ठीक है, तो किश्तवाड़ नेशनल पार्क जो है वो किश्तवाड़ में है। और यहाँ पर जो है वो पंद्रह मैमल स्पीशीज हैं, मैमल होते हैं दुधारू होते हैं जो, ठीक है, दूध देने वाले, तो पंद्रह इस, इसमें मैमल स्पीशीज हैं और पचास स्पीशीज जो है वो यहाँ पर जो है वो बर्ड्स की पाई जाती हैं, कौन से? किश्तवाड़ नेशनल पार्क में है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं। उसके बाद हमें क्वेश्चन आ सकता है कि जम्मू कश्मीर में वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है वो कितनी है। जैसे कि मैंने पहले बात की थी जम्मू कश्मीर में कितनी है, चौदह है, ठीक है, चौदह है, चौदह वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। लेकिन चौदह में से दो हमने माइनस कर देनी है, क्योंकि दो जो है वो हमारी कहाँ पर है, लेह में चला गई हैं। अब चौदह में से दो माइनस होगी तो कितनी होगी हमारी, बारह, ठीक है। तो बारह वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है वो हमारे जम्मू कश्मीर यूटी जो है वो यहाँ पर है, ठीक है। बारह में से बारह में से पाँच जो है ना, पांच वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हमारी जम्मू में है, पांच हमारी जम्मू में है और सात जो हैं, सात जो हैं तो वो हमारी श्रीनगर में है, ठीक है। श्रीनगर में सात वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, ठीक है, और दो हमारी लेह में है, ठीक है, ये याद रखो। उसके बाद यहाँ पर याद रखने वाला क्या है कि सबसे बिगेस्ट जो है ना वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, तो बिगेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है? Obera wildlife sanctuary, Obera wildlife sanctuary ये सबसे बिगेस्ट है, ठीक है, जो कि बारामूला में है, सॉरी अनंतनाग में है। बिगेस्ट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन सी है हमारी? ओबेरा आरू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। तो इसका एरिया कितना है? 425 स्क्वायर किलोमीटर में इसका एरिया है, ठीक है। अब हमें दूसरा ये पूछा जाएगा कि जो स्मॉलेस्ट है तो बिगेस्ट कौन सी, स्मॉलेस्ट कौन सी है, तो स्मॉलेस्ट जो है वो हमारे कठुआ रीजन में आती है, ठीक है, स्मॉलेस्ट, जिसको हम जसरोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से जानते हैं, ठीक है। और ये कौन सी नदी के किनारे पर है? तो उज्ज, ठीक है, उज्ज रिवर जो है वो उसकी, क्योंकि उज्ज रिवर जो है वो कठुआ से होके गुजरती है, ठीक है। तो ये सबसे स्मॉलेस्ट है, smallest smallest wild life sanctuary है, ठीक है। इसका एरिया कितना है? दस पॉइंट चार स्क्वायर किलोमीटर जो है वो इसका एरिया है, ठीक है।
बस यही कुछ इन्फॉर्मेशन थी इसके बारे में कि हाँ भाई जम्मू में जो है टोटल जो है वो कितनी है, बारह हैं, जम्मू में पाँच हैं और श्रीनगर में जो है वो कश्मीर में जो है वो सात हैं और दो जो है वो लेह में है। टोटल पहले कितनी थी, चौदह थी, अब चौदह में से दो माइनस करेंगे तो हमारी बारह बचेंगी। सबसे बड़ी कौन सी है, ओबेरा आरू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि अनंतनाग में है, 425 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है। और उसके बाद स्मॉलेस्ट कौन सी है, जसरोटा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कि कठुआ में है, इसका एरिया जो है वो 10.4 स्क्वायर किलोमीटर है। तो दोस्तों ये सब था Flora एंड Fauna में। तो एक्चुअली मेरे को वीडियो इसके ऊपर नहीं बनानी थी, लेकिन मैंने तभी बना दी कि मुझे लगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये डाउट होगा कि Flora एंड Fauna, जब मैंने खुद यार इसको एक दो बार पहले भी सर्च किया था तो उसके ऊपर कुछ और ही आता है, ठीक है। तो जो एक्चुअल में चीज़ होती है तो वो हमें दिखती नहीं है। और JKSSB क्या करता है कि वही डालने की कोशिश करेगा कि जो चीज़ जो है वो बच्चे को कंफ्यूज करती है। तो मुझे लगा इसके ऊपर वीडियो बनानी चाहिए। हालांकि नेक्स्ट वीडियोस जो हमारी आएंगी तो वो अब रीजनिंग और इंग्लिश जो है वो उसके ऊपर ही आने वाली हैं। वही मैंने जैसे कि आपको पहले बताया था कि मैं वो वीडियो बनाऊंगा जीके की या फिर कंप्यूटर की, वही वीडियो बनाऊंगा जिसके ऊपर मुझे लगेगा कि ये वीडियो जो है वो इसके रिलेटेड कंटेंट जो है वो यूट्यूब के ऊपर बाकियों ने नहीं डाला है, तो मैं उसी चीज़ को जो है वो डालने वाला हूँ। बाकी जो है वो हमारी रेगुलर वीडियोज़ जो आ रही हैं तो वैसी की वैसी जो है वो आएंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शबा खैर।